Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. B.Ed 2nd year में जो पेपर है आपका शैक्षिक नेतृत्व एवं प्रबंधन, पेपर थर्ड है, ठीक है। इसमें हम लोगों ने कल जो Question किया था क्लास मैनेजमेंट का अर्थ, यानी कि कक्षा कक्ष का अर्थ पढ़ा था हम लोगों ने, कक्षा कक्ष प्रबंधन के सिद्धांत पढ़ लिए थे, ठीक है। आपको पता है कि मैं जो, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं अब वही करा रहा हूं, ठीक है। बाकी पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप देख सकते हैं। आज आपके सामने Question है स्कूल का क्या अर्थ है, जो अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट Question है और क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा। इस Question के बाद जो नेक्स्ट Question होगा आपका वो होगा प्रजातांत्रिक एवं एकतांत्रिक विद्यालय प्रबंधन में क्या अंतर है, 2018 में पूछा गया Question है, ठीक है। स्कूल का क्या अर्थ है इसको हम अच्छे तरीके से समझते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे। जो भी स्टूडेंट क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है और एग्जाम में आपको बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर आप खुद सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं उसके बावजूद भी बेहतरीन तरीके से आप सिर्फ ऑनलाइन से पढ़ सकते हैं मेरी इन वीडियोज से। प्रॉपर तरीके से कानपुर यूनिवर्सिटी की क्लासेस हैं ये। चलिए Question है हमारा, स्कूल का क्या अर्थ है, what is the meaning of school. School शब्द की उत्पत्ति एक ग्रीक शब्द स्खोले से हुई है, यानी कि एक ग्रीक शब्द है स्खोले, जहां से स्कूल शब्द की उत्पत्ति हुई है। देखिए 10 मिनट 15 मिनट की क्लास में कुछ होने वाला नहीं है, क्लास लंबी हो जाए उसके लिए टेंशन मत लेना। इस शब्द का अर्थ होता है अवकाश, अवकाश यानी कि लेजर, ठीक है। प्राचीन यूनान में अवकाश के स्थानों को ही स्कूल के नाम से पुकारा जाता था। अवकाश शब्द का स्पष्टीकरण करते हुए ए एफ लीच ने लिखा है, वाद विवाद या वार्ता के स्थान। कौन से स्थान? लड़ाई झगड़े या गप्पे मारने की जगह, वार्तालाप करने की जगह, जहां गांव की पंचायत इकट्ठा होती हो ऐसी जगह, जहां एथेंस के युवक अपने अवकाश के समय को खेलकूद, यानी कि जहां एथेंस के जो लोग थे वो अपने समय को खेलकूद के, व्यायाम करके, युद्ध के प्रशिक्षण में व्यतीत करते थे, जो खाली जगह पड़ी रहती थी। धीरे धीरे दर्शन तथा उच्च कक्षाओं के स्कूलों में बदल गए, ठीक है। एकेडमी के सुंदर बागों में व्यतीत किए जाने वाले अवकाश के माध्यम से स्कूल का विकास हुआ। स्कूल प्रबंधन की कुछ विशेषताएं होती हैं। क्या विशेषताएं होती हैं, इनको प्रॉपर तरीके से हम जान लेते हैं। स्कूल प्रबंधन की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। नंबर एक, प्रक्रिया, प्रोसेस। स्कूल प्रबंधन क्या है? एक प्रोसेस है, पूरी प्रोसीजर है एक। यह निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक गतिशील प्रक्रिया है और प्रक्रिया के रूप में इसके अंतर्गत नियोजन, संगठन, प्रशासन, समन्वय, निर्देशन, नियंत्रण, कर्मचारियों की व्यवस्था, संपादन, मूल्यांकन, अभिप्रेरणा, नेतृत्व तकनीक शामिल हैं। भाई जो स्कूल की प्रक्रिया है उसमें नियोजन होता है, संगठन भी होता है, प्रशासन होता है, मैनेजमेंट होता है, निर्देशन करने की प्रक्रिया होती है, कंट्रोलिंग होती है, कर्मचारियों की व्यवस्था करनी पड़ती है, ये सारे ही इसमें इंक्लूड होते हैं। दूसरा है उद्देश्य पूरक प्रक्रिया। स्कूल प्रबंधन उद्देश्य पूरक प्रक्रिया है। स्कूल प्रबंधन उद्देश्य केंद्रित होता है, जिसका एक उद्देश्य होता है। यह स्कूल के लक्ष्यों की प्राप्ति का क्या है, एक साधन है, ना कि स्वयं में कोई लक्ष्य। अतः यह स्कूल के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए हर संभव प्रयास करता है और इसी में संलग्न रहता है। सतत प्रक्रिया। स्कूल प्रबंधन एक निरंतर जारी रहने वाली प्रक्रिया है, यह सतत चलती रहती है। परिणामों के पश्चात उद्देश्यों की प्राप्ति का प्रयास इसे निरंतर जारी रखता है। मानवीय प्रक्रिया है। स्कूल प्रबंधन मानवीय प्रक्रिया है। यह व्यक्तियों का विकास है, ना कि वस्तुओं का निर्देशन। यहाँ व्यक्तियों का डेवलपमेंट किया जाता है हर तरीके से, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, मतलब सर्वांगीण विकास होता है मनुष्य का विद्यालय में आकर के। स्कूल प्रबंधन में मानवों द्वारा मानवों को निर्मित किया जाता है। मानवों यानी कि टीचर्स के द्वारा मानवों को निर्मित यानी कि स्टूडेंट्स को निर्मित किया जाता है, उनको परिपक्व किया जाता है, मजबूत बनाया जाता है जीवन के हर क्षेत्र में। सामाजिक प्रक्रिया। स्कूल प्रबंधन एक सामाजिक प्रक्रिया है, सोशल प्रोसेस है। इसमें सामाजिक सिद्धांतों को ध्यान में रख करके समूह के सभी सदस्यों को अभिप्रेरित करना पड़ता है। मानवों का समूह समाज का निर्माण करता है। समन्वित प्रक्रिया। स्कूल प्रबंधन एक अंतर्गत, स्कूल प्रबंधन के अंतर्गत दो तत्व आते हैं। कौन-कौन से तत्व आते हैं? एक तो मानवीय संसाधन, दूसरे भौतिक संसाधन। दोनों की आवश्यकता होती है, परंतु मानवीय संसाधन का प्रबंध अधिक महत्वपूर्ण है। प्रबंध मानवीय तत्वों को क्या करता है? संचालित करता है। और मानवीय श्रम, एक सेकंड प्लीज, थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं और क्लियर दिखे। भौतिक संसाधनों को, अतः प्रबंधन इन दोनों का सर्वोत्तम प्रयोग करके उत्पादकता में वृद्धि करने का प्रयास करता है। नेक्स्ट वन देखिए, व्यवहारिक प्रक्रिया। प्रबंधन मूल रूप से व्यवहारिक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? व्यवहारिक, जो कार्य का संपादन करती है।
इसका संबंध मानवीय संसाधन, भौतिक संसाधन तथा निष्पत्ति से होता है। प्रबंधन व्यक्तियों से काम लेने की क्या है, एक क्रिया है। मैनेजमेंट क्या है, व्यक्तियों से काम लेने की एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। जो विद्यालय में जो बैठा व्यक्ति एमडी है, मैनेजमेंट डायरेक्टर है, वो क्या करता है भाई, मैनेजमेंट वो करता है, है ना। उसके बाद व्यक्ति, लोग, टीचर्स, पियंस, चपरासी सब वहां पे क्या करते हैं, काम करते हैं, है ना। उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। स्कूल प्रबंधन किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किया जाता है। छात्रों को शिक्षा देने के उद्देश्य से स्थान, सामान, कर्मचारियों, उपकरणों की व्यवस्था की जाती है। उद्देश्य भाई विद्यालय का क्या उद्देश्य है? विद्यालय का सिर्फ एक ही उद्देश्य है, शिक्षार्थियों को शिक्षित करना, विद्यार्थियों को शिक्षित करना, है ना। इन सब का उद्देश्य लक्ष्य प्राप्त करना होता है। नेक्स्ट वन इज सार्वभौमिक प्रक्रिया। देखिए प्रबंधन क्या है कि सार्वभौमिक प्रक्रिया है और यह किसी भी कार्य को समुचित यानी कि एक सही डायरेक्शन में ले जाने की प्रोसेस है, प्रक्रिया है। नियोजन, संगठन, नियंत्रण और निर्देशन, ये सभी सार्वभौमिक प्रकृति के कार्य हैं और ये सभी प्रकार के स्कूलों और अन्य संस्थाओं में कार्यशील भी हैं। नेक्स्ट वन इज अंतः अनुशासन उपागम। स्कूल प्रबंधन अंतः अनुशासनात्मक उपागम है। यह किसी विशेष विधा से संबंधित नहीं होता है। इसमें शिक्षा क्षेत्र, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, मानवशास्त्र विषयों के सिद्धांतों को प्रयोग करने की आवश्यकता होती है। अदृश्य कौशल। स्कूल प्रबंधन एक अदृश्य कौशल है जो कि दिखाई नहीं देता है। स्कूल प्रबंधन कोई दिखाई देने वाला तत्व तो नहीं है कि पूरा मैनेजमेंट दिखाई दे रहा है। मैनेजमेंट कोई एक व्यक्ति करता है जो कि अप्रत्यक्ष रहता है, है ना। यह एक अदृश्य शक्ति होती है जो साधनों के श्रेष्ठतम उपयोग में सहयोग देती है और कार्य की सफलता असफलता पर भी इसकी कुशलता का दर्शन होता है कि भाई अगर आपका मैनेजमेंट अच्छा है तो फिर जो भी काम आप लोगों से करवा रहे हैं, यानी कि शिक्षक, टीचर्स जो भी टीचिंग कर रहे हैं, बालक उससे कुछ सीख पा रहे हैं कि नहीं सीख पा रहे हैं, आपके विद्यालय के बच्चे सही डायरेक्शन में जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, ये तो बाद में ही पता लगता है रिजल्ट पे, है ना, कि विद्यालय में पढ़ाई हुई या नहीं हुई। गत्यात्मकता। स्कूल प्रबंधन क्या है कि गत्यात्मक है। स्कूल प्रबंधन शैक्षिक प्रक्रिया का गतिशील एवं जीवनदायक तत्व है। इसके अभाव में साधन मात्र सिर्फ साधन बनकर के रह जाते हैं। अधिकार व्यवस्था। प्रबंधन अधिकार के रूप में प्रयुक्त होता है। स्कूल क्षेत्र में प्रबंधक और प्रबंधित दो वर्ग होते हैं।
प्रबंधक वर्ग के अधिकार अधिक होते हैं और वे अपने अधीनस्थों से काम करवाते हैं। जो प्रबंधक है उसका क्या है, उसके अधिकार अधिक रहते हैं, उसके पास ज़्यादा अधिकार रहते हैं और वो अपने जो उनके जो अधीनस्थ कर्मचारी हैं, जो उनके अधीनस्थ मतलब जो उनके नीचे कर्मचारी हैं, वो उनसे काम लेते हैं। कार्य संस्कृति, स्कूल प्रबंधन को अधिकार सत्ता की प्रणाली माना जाता है। क्या माना जाता है? अधिकार सत्ता की प्रणाली, क्योंकि प्रबंधक कार्य निष्पादन हेतु आदर्श निर्देशन देते हैं और कार्य प्रगति का मूल्यांकन भी करते हैं। आगे बढ़ जाते हैं, दायित्व देखिए। दायित्व मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी। प्रबंधन का दायित्व कार्य कराना है। जो भी मैनेजमेंट है उसका, उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो एमडी है उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई वो अपने नीचे जो भी कर्मचारी हैं उनसे काम करवाए, है ना, काम कराना है। स्कूल प्रबंधक कार्य कराता है। प्रधानाचार्य स्वयं बहुत कम पढ़ाते हैं, लेकिन प्रत्येक अध्यापक से कार्य लेते हैं और गैर शिक्षक कर्मचारियों द्वारा शैक्षिक सुविधाएं जुटाने, वातावरण को निर्मित कराने में सहयोग लेते हैं। और जो गैर शिक्षक कर्मचारी हैं, चपरासी वगैरह हैं, बाबू वगैरह हैं, उनसे वो दूसरे प्रकार के काम लेते हैं। ठीक है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उनकी। ये आपके पंद्रह सिद्धांत हो गए, बहुत हैं, इससे ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता आपको नहीं है, इनको छोड़ दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट Question हमारे सामने है। छोटे छोटे सिद्धांत पंद्रह मैंने पढ़ा दिए, वो इनफ है, बहुत है, ठीक है, इससे ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसमें से आप अगर दस लिख देंगे तो एनफ रहेगा। नेक्स्ट Question है जो कि अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट Question है, दो हज़ार अठारह में पूछा भी गया है, ठीक है, एक से बढ़कर एक Question आपके लिए हम लाते रहेंगे। प्रजातांत्रिक एवं आधिकारिक यानी कि निरंकुश विद्यालय प्रबंधन से आप क्या समझते हैं? कानपुर दो हज़ार अठारह में Question ये पूछा भी गया है, बात ही कानपुर की हो रही है। प्रजातांत्रिक विद्यालय प्रबंधन आप सभी को पता है, हमारा देश प्रजातांत्रिक देश है, अतः विद्यालय यानी कि स्कूल मैनेजमेंट को प्रजातंत्र के नियमों पर आधारित होना चाहिए। विद्यालय प्रबंधन को प्रजातंत्र के नियमों का ज्ञान होना चाहिए, उसे प्रजातंत्र के सिद्धांतों पर क्या होना चाहिए? विश्वास। आगे देखिए, प्रजातंत्र के नियमों से तात्पर्य यह है कि प्रबंधक को सद्भावना, यानी कि जो भी वहां मैनेजमेंट डायरेक्टर है उसके अंदर सद्भावना, सहनशीलता, न्याय, स्वतंत्रता, दूसरे के विचारों का आदर, इन सब पर आधारित होना चाहिए। जो एमडी हो उसके अंदर क्या हो? सहनशीलता हो, न्याय हो, स्वतंत्रता हो, और दूसरे के जो विचार हो उन, उनका वो आदर करे, सम्मान करे। हर जो भी कोई स्कूल में अगर कोई शिक्षक है या कोई भी हो, अगर वो अपने कुछ विचार रखता है तो उसके विचारों का सम्मान करना चाहिए।
प्रत्येक विद्यालय का यह लक्ष्य होना चाहिए कि उसे विद्यालय के सामाजिक और बौद्धिक विचारों को विकसित करना है। प्रजातंत्र पर आधारित प्रबंध न केवल शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति ला सकता है, बल्कि राष्ट्र के भावी नागरिकों में जनतंत्रीय भावना को भी विकसित कर सकता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में एक नवीन सामाजिक और राजनीतिक ढांचे का निर्माण हुआ। इसी नवीनता के अनुरूप ही शिक्षा में विद्यालय प्रबंध के स्वरूप का निर्माण करना है। प्रजातांत्रिक विद्यालय प्रबंध में मूलतः दो बातों का ध्यान रखा जाता है। कौन कौन सी हैं वो दो बातें? नंबर एक तो शैक्षिक प्रशासन में एकाधिकार प्राप्त प्रबंधक नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, संपूर्ण शिक्षा व्यवस्था स्वतंत्रता, समानता, न्याय, समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता से युक्ति युक्त होना चाहिए। नेक्स्ट वन पॉइंट हमारे सामने है, प्रजातांत्रिक विद्यालय प्रबंधन के कुछ सिद्धांत हैं। नंबर एक, उत्तरदायित्व में सहभागिता का सिद्धांत। प्रजातंत्र में विश्वास करने वाला प्रबंधक उत्तरदायित्व में सहयोग की भावना पर विश्वास करता है। वह स्वयं को सर्वोच्च सिद्ध नहीं करता कि मैं एमडी हूं तो मैं सर्वोच्च हूं, जो मैं कहूंगा वही सब मानेंगे, ऐसा नहीं है। हमें दूसरों की सहभागिता को भी देखना है, उसके भी आचार विचारों को भी देखना है। अगर कोई अपनी बात को रखता है तो हमें उसको उसका सम्मान भी करना है। बल्कि अपने साथी अध्यापकों की सहायता से विद्यार्थियों के व्यक्तित्व का विकास करना चाहता है। कुछ ऐसे जो है प्रिंसिपल्स या मैनेजमेंट डायरेक्टर होते हैं, वो किसी की बात को सुनते ही नहीं है, टीचर को नौकर की तरह रखते हैं, समझते हैं, है ना। जबकि कुछ विद्यालयों में ऐसा होता है कि जो भी मीटिंग हुई वो टीचर्स के साथ होती है, जो भी निर्णय लिए जाते हैं टीचर्स की सलाह के बाद लिए जाते हैं कि टीचर्स का अपना क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि प्रिंसिपल से ज़्यादा बच्चों के बीच में कौन रहता है, टीचर रहता है। तो जाहिर सी बात है टीचर को बच्चों के बारे में ज़्यादा जानकारी होगी कि बच्चे क्या चाहते हैं। वह योग्य और प्रशिक्षित कर्मचारियों की सहायता से संस्था का चालन संचालन करता है, है ना। वह अधिकारों व दायित्वों को अपने सहयोगियों में बांटता रहता है। वह सभी विचार विमर्श के माध्यम में से संस्था के कार्य को करता है। समानता का सिद्धांत देखिए, प्रजातंत्र में विद्यालय प्रबंध समानता के सिद्धांत पर आधारित होती है। अतः प्रबंधक को अपने सहयोगी कर्मचारियों के साथ समानता का व्यवहार करना चाहिए। किसी को ऊंच नीच या कोई ऐसा नहीं कि वो बड़ा टीचर है वो छोटा टीचर है, ये सब नहीं है। सभी को एक समान मानना चाहिए, सभी के साथ एक, एक बराबर व्यवहार करना चाहिए, उसे सभी को एक समान समझना चाहिए। समानता का सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, है ना। हम विद्यालय में ही नहीं, अपने घर परिवार समाज में भी समानता के सिद्धांत को अपनाएं और यदि उसे कोई निर्णय लेने हो तो उसे अपने निर्णय को क्या करना चाहिए, सर्वोच्च ना मान करके कि जो मैंने कह दिया वो कह दिया, ऐसा नहीं है। सर्वोच्च ना मान करके सभी के साथ विचार विमर्श करना चाहिए। मैंने अभी ये बात कही थी कि कुछ विद्यालयों में ऐसा होता है, लेकिन कुछ विद्यालयों में क्या होता है कि बस जो मैंने कह दिया वो कह दिया, जिससे सहयोगियों को अपने विचार प्रस्तुत करने के अवसर प्राप्त हों, उनको लगे कि हमारी भी कोई वैल्यू है स्कूल में। प्रबंधक को अपने सहयोगियों के साथ पक्षपातपूर्ण व्यवहार कभी नहीं करना चाहिए। दूसरी बात है, नेक्स्ट पॉइंट है, योग्यता का सिद्धांत क्या कहता है। योग्यता के सिद्धांत से तात्पर्य यह है कि एक प्रबंधक को के अंदर यह गुण होना चाहिए कि वह कर्मचारियों को उनकी योग्यता के आधार पर कार्य सौंपे। ऐसा नहीं है कि आज, अरे आज मिश्रा जी नहीं आए, जाओ शर्मा जी आज आप पढ़ा दो। पता नहीं शर्मा जी की उतनी जो है कि कैपेबिलिटी है कि नहीं है, उनके अंदर उतनी योग्यता है कि नहीं है, वो उस क्लास में जाने के लायक है कि नहीं है। पता लगे वो रोज़ क्लास एट्थ तक पढ़ाते हैं, आज उनको आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा दिया, मिश्रा जी नहीं आए थे तो आपने शर्मा जी को भेज दिया। ऐसा नहीं है। आपको टीचर्स की योग्यता देखनी है कि आप, ऐसा नहीं है कि अगर इंटर में कोई एब्सेंट है ट्वेल्थ क्लास में तो आपने क्लास एट्थ के टीचर को भेज दिया कि जाओ खाली बच्चों को देखे रहो। जो टीचर आपका ट्वेल्थ में जाता है उसी को ट्वेल्थ में भेजें, जो टीचर एट्थ तक जाते हैं उनको एट्थ तक ही भेजें, ठीक है। ये अलग प्रोसेस होता है, इसको भी समझना एक बड़ी बात है। तो यहाँ पे योग्यता का सिद्धांत इसी में अप्लाई होता है कि आपको योग्यता भी तो देखनी है कि किस टीचर की कितनी योग्यता है, है ना, जिससे कर्मचारी लगन व मेहनत के साथ अपने कार्य को कर सकें। अगर आपने जिसको, जिसकी इतनी योग्यता नहीं है और आपने उसको सब्जेक्ट पकड़ा दिया तो वो क्या करेगा, खाली टाइम पूरा करेगा, बच्चों को समझ में नहीं आएगा, क्लास बच्चों को क्या होगा, बोरिंग लगेगी, है ना। और उसके बाद क्या है, नेक्स्ट वन इज नियोजन का सिद्धांत। देखिए, प्रबंधक को संस्था के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए नीतियों का निर्माण करना होता है। संस्था को, प्रबंधक को संस्था के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए क्या करना होता है, कुछ नीतियां बनानी पड़ती हैं, है ना, उनका निर्माण करना होता है ताकि जो संस्था है हमारी वो अपने उद्देश्यों तक पहुंच सके। अतः उसे संस्था का नियोजन इस प्रकार करना चाहिए जिससे संस्था के समस्त कर्मचारी उससे संतुष्ट हो सकें। नियोजन के नियमों को बनाते समय उसे प्रजातंत्र के नियमों का ध्यान रखना चाहिए। संस्था का नियोजन करते समय उसे समस्त कर्मचारियों की भावना को ध्यान में रखना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है नेतृत्व का सिद्धांत। देखिए, एक कुशल प्रबंधक में नेतृत्व के गुण होने चाहिए। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में एक नेता के सामने अनेक कठिनाइयां उत्पन्न होती हैं। जो भी ग्रुप का संचालन करता है, जो भी किसी संस्था का संचालन करता है, जो भी समस्याएं आती हैं वो उस संस्था के कर्मचारियों पर नहीं आएंगी। जो भी डिसीजन लेना होगा कर्मचारी नहीं लेंगे। सारा कुछ कौन देखता है?
जो नेता होता है, जो लीडर होता है, जो नेतृत्व करता है, है ना, तो सारी समस्याएं कठिनाइयां भी जाहिर सी बात है कि उसी के सामने आएंगी और इन कठिनाइयों का सामना केवल वही नेता कर सकता है जिसमें नेतृत्व के समस्त गुण विद्यमान होते हैं। नेतृत्व के गुणों से तात्पर्य एक कुशल प्रबंधक में अपने साथी कर्मचारियों का मार्गदर्शन करने की, उन्हें उत्तरदायित्वों से अवगत कराने की कि किस कर्मचारी का कर्मचारी की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या उसका उत्तरदायित्व है, उनके अंदर सहयोग की भावना है कि नहीं है, समस्याओं का सामना करने की योग्यता उनके अंदर है कि नहीं है, इन सब बातों का ध्यान भी कौन रखता है? नेतृत्व जो करता है, नेता। सहयोग का सिद्धांत, विद्यालय एक क्या है? सहयोगी संस्था है, अतः प्रबंधक को चाहिए, प्रबंधक को सहयोग की भावना विकसित करके कर्मचारियों को कार्य करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करने वाले सभी व्यक्तियों का एक ही लक्ष्य होता है, अतः एक ही लक्ष्य की प्राप्ति के लिए सहयोग से कार्य करना बहुत आवश्यक होता है। न्याय का सिद्धांत देखिए, न्याय का सिद्धांत क्या कहता है? प्रजातांत्रिक प्रबंधक को पक्षपातपूर्ण व्यवहार कभी नहीं करना चाहिए। पक्षपातपूर्ण व्यवहार करके, जस्ट मोमेंट प्लीज, तो थोड़ा इधर बढ़ा लें तो कट जाएगा ये, ओके। हाँ, प्र-, प्रजातांत्रिक प्रबंधक को पक्षपातपूर्ण व्यवहार कभी नहीं करना चाहिए। पक्षपातपूर्ण व्यवहार करने से कर्मचारियों में निराशा की भावना का विकास होता है कि आपने उसको जो है बढ़िया मान रहे हो, हमको घटिया मान रहे हो, उसको ज़्यादा सम्मान मिल रहा है, हमको कम सम्मान मिल रहा है, तो ये भी एक गलत बात है। कर्मचारियों में निराशा की भावना का विकास होगा, पक्षपातपूर्ण व्यवहार आपको नहीं करना है। स्वतंत्रता का सिद्धांत देखिए, व्यक्ति अपनी प्रतिभा का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन तभी कर सकता है जब उसे अपने विचारों को प्रकट करने की पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त हो। बात बिल्कुल सही लिखी हुई है कि कोई भी व्यक्ति, उसके अंदर कितनी प्रतिभा है, क्या उसकी क्षमता है, वह अपना बेस्ट तभी दे सकता है जब आप उसे मौका देंगे। जब आप उसे मौका ही नहीं देंगे तो कैसे वो अपना बेस्ट दे पाएगा, है ना। इसके लिए उसको क्या होनी चाहिए? फ्रीडम होनी चाहिए। अतः विद्यालय प्रबंधक को अपने कर्मचारियों को ये अवसर देना चाहिए कि वे अपने विचारों को स्वतंत्रतापूर्वक प्रकट कर सकें, डरे नहीं। ऐसा ना हो कि उनको डर लगे कि अरे आप अपनी बात रख देंगे तो ऐसा ना हो कि एमडी डांट दें, जिससे उनमें सृजनात्मकता का विकास हो सके। अत्यधिक हस्तक्षेप कर्मचारियों की कार्यक्षमता को कम कर देता है। लेकिन हाँ, ये बात सही है, अगर जो भी एमडी है जो मैनेज कर रहा है या प्रिंसिपल है, अगर वो ज़्यादा हस्तक्षेप करेगा, है ना, ज़्यादा इंटरफेयर करेगा, तो वो भी, उससे भी फिर क्या होता है, दिक्कत होती है कर्मचारियों को। प्रबंधक को स्वतंत्रता के वातावरण में कर्मचारियों को कार्य करने के अवसर प्रदान करने चाहिए। उसमें हर बात, हर चीज़ में उनके जो है कि इंटरफेयर नहीं करना चाहिए।
नेक्स्ट वन इज मूल्यांकन का सिद्धांत। देखिए मूल्यांकन का सिद्धांत क्या है, क्या कहता है मूल्यांकन का सिद्धांत, इसको डिस्कस कर लेते हैं भाई। विद्यालय प्रबंधक को समय-समय पर पाठ्यक्रम, पाठ्य सामग्री व अन्य उपकरणों का मूल्यांकन करते रहना चाहिए, जिससे शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त कर, प्राप्त करने में आने वाली बाधाओं को समाप्त किया जा सके, है ना। आधिकारिक विद्यालय प्रबंधन देखिए, यह प्रबंधन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है। कौन सा प्रबंधन है? देखिए यहाँ तक आपके ये सिद्धांत पूरे हो गए नौ, ठीक है। आप देखिए यहाँ से बात अलग शुरू होती है, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, पता लगे आपका ध्यान भटक जाए इधर उधर। हम लोग Question पढ़ रहे थे, क्या Question पढ़ रहे थे? प्रजातांत्रिक विद्यालय प्रबंधन, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा प्रजातांत्रिक विद्यालय प्रबंधन के कुछ सिद्धांत हम लोगों ने पढ़े, ओके। ये हमारे सिद्धांत कितने पढ़े हम लोगों ने? नौ सिद्धांत हम लोगों ने यहाँ तक पूरे किए। अब क्या चल रहा है हमारा, अब क्या शुरू हुआ है? अब शुरू हो रहा है यहाँ से आधिकारिक विद्यालय प्रबंधन। देखिए इस बात को समझिए, यह प्रबंधन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है, अर्थात नेतृत्व करने वाला, यानी कि जो ग्रुप का लीडर है, जो संस्था का मालिक है, व्यक्ति, वो व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार काम करता है, उसमें वो किसी की राय उसको नहीं चाहिए। इस नेतृत्व में निरंकुशता होती है। इस संदर्भ में चार्ल्स ऑर्गेसिस का मत है कि यदि प्रशासक कार्य की पहल स्वयं करता है, नीतियों का नियंत्रण रखता है, कार्य की प्रणाली स्वयं ही निर्दिष्ट करता है, भविष्य को नियंत्रित करता है, तो फिर जो अलग ही सिस्टम है, तो फिर प्रोत्साहन और विश्लेषण अगर करता है तथा सहायकों को नियंत्रित और मूल्यांकित करता है, तब उसे आधिकारिक प्रकार नेता कहा जाता है। आधिकारिक प्रबंधक अंग्रेजी शासन में, शासनकाल में प्रचलित था। आज भी विद्यालयों में इसकी झलक देखने को मिल जाती है, जिसमें कभी-कभी मैनेजमेंट डायरेक्टर जो होता है, कभी-कभी क्या मतलब मोस्टली स्कूल कॉलेज में ऐसा होता है कि वो किसी की सुनता ही नहीं है, जो उसने कह दिया वो कह दिया, ठीक है। इसमें इससे प्रशासक द्वारा दबाव से कार्य करना सम्मिलित है, यानी कि वो अपने दबाव से काम कराता है, काम करना है तो करो नहीं तो जाओ, क्योंकि हम तुम्हारी सुनेंगे नहीं, जो हमने कह दिया वो कह दिया, है ना। वही बात हो गई, मैं झुकेगा नहीं। यह नेतृत्व पद पर बैठे व्यक्तियों तक ही सीमित है। इसमें अंतिम निर्णय सर्वोच्च पद पर बैठे व्यक्ति का होता है, जो मतलब अंतिम निर्णय वही लेता है, आप चाहे जो कह दो लेकिन निर्णय वही लेगा। नियुक्त, वियुक्त एवं मूल्यांकन का अधिकार अधिकृत का ही होता है। आप देखिए नेक्स्ट वन इज आधिकारिक विद्यालय प्रबंधन की क्या मान्यताएं होती हैं।
यह प्रबंधन उन लोगों तक सीमित है जो किसी पद या परिस्थिति के कारण शक्ति संपन्न है। इस प्रबंधन में शक्ति विकेंद्रित हो सकती है, लेकिन दायित्व नहीं। अंतिम रूप से दायित्व उसी का होता है जो उच्च पद पर बैठा होता है। भाई दायित्व वही है, रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी है, जो वो कहेगा वो आपको करना पड़ेगा, जो ऊंचे पद पर बैठा है। इस प्रबंधन में अच्छे परिणाम दबाव जन नियंत्रित पर्यावरण से ही संभव है। व्यक्ति संगठन से ऊपर नहीं होता है, उसे संगठन के हित में त्यागा जा सकता है। ठीक है, क्योंकि व्यक्ति जो है वो संगठन से ऊपर नहीं है, संगठन के हित में त्यागा जा सकता है। नियुक्त व्यक्ति का अधिकार अधिकृत उच्च पदस्थ का होता है। मूल्यांकन का दायित्व पद परिस्थिति नेतृत्व का ही होता है। कुछ और सिद्धांत रह गए, इनको पढ़ लेते हैं, क्लास आपकी एंड हो गई। ठीक है, यहीं तक ये लास्ट स्टेप है, इसको पढ़ लीजिए। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि क्लास में जो मेरा दूसरा चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप मुझे वहाँ भी फॉलो करने का कष्ट करें। आप लोग कंटिन्यू क्लासेस अटेंड करते रहेंगे, क्योंकि एक से एक बढ़कर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर के आता रहूँगा। और सेकेंडरी क्लासेस इसीलिए बंद थी, अभी आप इसको बंद ना होने दें। कारण यही है कि आप लोग अगर सपोर्ट बनाए रखेंगे तो क्लासेस चलती रहेंगी। आधिकारिक विद्यालय प्रबंधन के सिद्धांत, नियमों का सिद्धांत देखिए। विद्यालयों में आधिकारिक प्रबंधन अपने नियमों को चलाते हैं। ठीक है, सरकार द्वारा लगाए नियमों को काफी हद तक वो नकार देते हैं, अपना जो हम यानी कि वो अपने हिसाब से चलाते हैं। नियुक्ति का सिद्धांत क्या कहता है? इस प्रबंधन में नियुक्ति का अधिकार केवल उस व्यक्ति को होता है जो उस विद्यालय का संचालन करता है और उस व्यक्ति की नियुक्ति करता है जिसे वो चाहे। यानी कि जो विद्यालय का संचालन कर रहा है वही लोगों की नियुक्ति करेगा, जिसको चाहेगा उसको रखेगा, जिसको चाहेगा उसको निकाल देगा, ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। स्वयं मूल्यांकन का सिद्धांत, विद्यालय में आधिकारिक प्रबंधन स्वयं मूल्यांकन प्रबंधन तथा विद्यालय का मूल्यांकन करता है। कक्षाओं में सुचारू रूप से कक्षा चल रही है कि नहीं, समय समय पर पाठ्य सामग्री का मूल्यांकन भी किया जाता है, ये स्वयं करता है वो। मनमानी का सिद्धांत भी अप्लाई होता है। विद्यालय में आधिकारिक प्रबंधन अपनी मनमानी करते हैं, जैसे कि विद्यालय की फीस को बढ़ा देना, मतलब ये तो उनके घर की बात है, मतलब जब उनके मन में आया उन्होंने विद्यालय की फीस बढ़ा दी, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है, इसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं कर सकता है। ठीक है, पढ़ाना है पढ़ाओ, नहीं पढ़ाना है मत पढ़ाओ। तो प्यारे दोस्तों, क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। जो मेरा दूसरा चैनल है मुझे वहाँ भी फॉलो करने का कष्ट करें, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिएगा, पीडीएफ भी आपको वहीं से मिलेगी। ठीक है, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।